नमस्ते योगीज, स्वागत है आपके वेट लॉस सीरीज के डे 6 में, शुरू करने से पहले आप इंट्रो वीडियो ज़रूर देखिए, उसमें मैंने डाइट से रिलेटेड कुछ ज़रूरी टिप्स बताएं हैं, जो योग के साथ आपको करने हैं अच्छे रिजल्ट्स के हो जाएं, अपने पैरों के बीच में थोड़ा सा गयाप ले ले जितना मेरा दिखाई दे रहा है उतना, जैसे जितने अपने कंदे होते हैं उतना लेना है, पैरों के जो तल्वे हैं उन पर अच्छे से बजन डालेंगे आगे और पीछे दोनों तरफ, सारा वेट एडियो साथे को नीचे ले आएं, इसके बाद साहस बरते हुए दोनों हाथ ले जाएंगे ऊपर और फिर इंटरलॉक करेंगे लिग को पलट देंगे और इसके बाद सामने देखेंगे, साहस्थ बरेंगे और अपनी टोस पर आजाएंगे यहाँ पे 5 सेकंड रुखना है हमें 1, 2, 3, 4, 5 एक लंबा सास भरें और छोड़ते हुए नीचे आए जब हम उपर जाते हैं तो हम नॉर्मल सास लेते रहते हैं यह ध्यान रखना है सास को छोड़ते हुए नीचे आजाए इसके बाद क्या करेंगे हम दोनों पेरों को थोड़ा सा पास लेके आएंगे कमर पे हाथ और हम थोड़े से लेग रेज करेंगे इसके लिए सबसे पहले साइड में करेंगे 20 फिर 20, फिर फ्रेंट में 20 फिर दूसरे पैर से 20 तो एक के एक पैर से एक बार में करेंगे तो सबसे पहले left leg से कर लेते हैं एक इस तरीके से दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस और करने हैं यह जो side fat होता है उसके लिए बहुत अच्छा है दस और करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस अगर आप सीधे नहीं कर पा रहे हैं तो आप एक नीचे पहर रखेंगे दो, इस तरीके से करेंगे या फिर आप नीचे जमीन पर टच नहीं करके सीधे आपको उपर नीचे, उपर नीचे लिफ्ट करना है यही चीज दूसरे पहर के साथ करेंगे इस पहर पर वजन आएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस अब दस और करेंगे सीधे खड़े हो जाईए दस के बीच में मैंने ब्रेक इसलिए बोला क्योंकि आपका बैलेंस कराब हो सकता है तो थोड़ा सा रूखेंगे और फिर बाकी के 10 कम्प्लीट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और आखरी में 10 इसके बाद फ्रंट में जो मैंने बताया था कैसे करेंगे? सीधे खड़े हो जाएंगे हाथ ऐसे ही कमर पे रहेगा और इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस थोड़ा सब्रेग दूसरा शुरू एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस चलिए दूसी तरफ आजाएए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस एक और बार लंबा गेरा सांस लेंगे फिर दस शुरू करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस ठीके, यहाँ पर यह खतम हुआ अब क्या करेंगे, साइड में बेंड होंगे दोनों हाथों को इस तरीके से सामने लेके आए चेस्ट बाहर निकालेंगे अब क्या करेंगे, सांस भरेंगे और एक हाथ उठाएंगे हतेली उपर की तरफ और दूसरी साइड में बेंड होना है थोड़े से गैप को जो है हम और बढ़ा देंगे यह देखे, इस तरीके से अब क्या करेंगे? इस हाथ की हतेली उपर लेके गए, सांस भरेंगे यहाँ पे रुख जाएं एक, दो, तीन, चार, पांच सांस भरेंगे, सेंटर में आगे और यहाँ से एक्जेल हतेली नीचे यह देखे, सेम चीज दूसरी तरफ, हतेली उपर एक, दो, तीन, चार, पाँच सांस भरे हतेली नीचे की तरफ और एक्जेल करते हुए धीरे धीरे नीचे आ गया सेम दुबारा से कर लेते हैं दूसरी साइड पर फिर से सांस भरे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छोड़ते हुए नीचे, हतेली नीचे आ गई, दूसरी तरफ सांस भरे एक, दो, तीन, चार, पाँच सांस भरे, सेंटर में आए और एक्जेल करते हुए पूरा नीचे आ जाएगे इसके बाद हम करेंगे आसन, पार्स्व उत्तान आसन बहुती अच्छा आसन है हमारे हमस्टिंग के लिए, बाक के लिए और हमारी बैली के लिए तो हम क्या करेंगे, गैप को थोड़ा सा और बढ़ा देंगे तीन से साड़े तीन फीट तक अब देखे क्या करना है हमें एक पैर का जो पंजा है उसको 90 दिग्री मोड़ देना है इस तरीके से ये देखे बिल्कुल सामने की तरफ मेरी जो कमर है वो यहाँ पे रहेगी सामने की तरफ फिर ये जो दूसरा वाला अंगूटा है पैर का उसको हलका सा अंदर ले आएंगे 45 डिग्री एंगल तो ये 90 है तो इसको हम 45 डिग्री पर लेके आगए और ये वाला सीधे 90 पर है ये पुजिशन रहती है इस एंगल इस वाले आसन में ये फाउंडेशन है जिसको हम नीव बोलते हैं आसन की इसके बाद हम आसन में एंटर करेंगे अब क्या करेंगे ये जो सीधे हैं ये 45 ये 90 डिग्री इसके बाद क्या करेंगे हाथ जोडेंगे ठीके इसमें दो तरीके से कर सकते हैं अगली बार मैं बताती हूं आपको तो सबसे पहले क्या करेंगे सांस भरेंगे और एक्जेल करते जाएं और एकदम सामदी की तरफ जुख जाएंगे यहाँ प 5 कोशिश करें और नीचे आने की और हाथ यहाँ पर रख देंगे गुटना मोडेगा नी इसमें अगर आप यहाँ नहीं आ सकते तो हाथ यहाँ रख देंगे पर यहाँ पर ही रुखेंगे ठीके शांस भरते हुए धीरे धीरे ऊपर की तरफ आएंगे दूसरा तरीका क्या है इसको करने का, हातों को लिजाए पीछे, चेस्ट एकदम खुला हुआ, सास भरे, और छोड़ते हुए नीचे एक, दो, तीन, चार, पांच, सास भरे, उपर, सामने की तरफ आ जाए, यही सेम चीज़ अब हम इस तरफ कर लेते हैं 90 डिग्री, यह 45, कमर एकदम सामने, हाथ जोड़ेंगे, सास भरेंगे, और छोड़ते हुए दीरे-दीरे-दीरे-दीरे नीचे एक, दो, तीन, चार, पांच, सास भरें, एक्जेल नीचे दोनों हाथों को पीछे रे जाएंगे, एक और बार, चेस्ट खोलें, सास भरें एक, दो, तीन, चार, पांच, सास भरें और एक्जेल, हलके से हाथों को लूज करें, सामने देखें, और धीरे-दीरे आसन से बाहर निकल के आएं, ये है पार्स उत्तान आसन, ठीक है? अब हम करेंगे अगला आसन, वारियर थ्री, वीर भद्रासन तीन, हमने पहले दूसरे सेशन में कम्प्लीट करें, तीन टाइप के होते हैं, तो आज हम वारियर थ्री करने जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा आसन होता है, इसको मैं आपको करके बता देती हूँ इस आसन में बैलन्स का में खेल है, अगर आप एक पेर पे बैलन्स कर लेते हैं, तो यह आसन बहुत आसानी से हो जाएगा, अगर आप बैलन्स नहीं कर पाएंगे, तो यह तफ लगेगा इसको करने के लिए आपको सबसे पहले concentration की बहुत जरूरत है, जितने भी बैलन्स नहीं होते हैं, उसमें आपकी physical body और आपका mental body involved होता है, और इसी वज़े से जब हम योग अच्छे से practice करते हैं, तो थोड़े time के लिए हम लोग बाहर की दुनिया से खुद को cut off कर लेते है तो देखे इसमें क्या करेंगे, इस तरीके से पहले सामने खड़े हो जाएं, एक लंबा गहरा सांस लें, एकदम relax हो जाएं, इसमें भी same, जैसे जो हम pre-pose करते हैं, जिसमें हम अपने एक पेर पे balance करते हैं, बिल्कुल उसी तरह इसमें करना है रक्षासन की तरह, तो हम ल लेफ वाला बलेग है, वो पीछे जाएगा, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले हातों को जोड़ लें, इससे आपका balance थोड़ा बना रहेगा, या आप अपने हातों को पेर पे रख लें, जैसा आपको ठीक लगे, पर हम कैसे करेंगे, वो मैं आपको बता रही हू सांस लेते रहे हैं, यहाँ पे धीमे-धीमे, यह देखिए, यह पेर पीछे जाएगा, पीछे जाएगा, यहाँ पे आपको रुख जाना है, कुछ सेकिंड के लिए रुखेंगे, सांस लेते रहेंगे, और हलके से आ जैंगे वापस, ठीक है, तो यह हुआ Warrior 3, फिर से एक एक बार इसी पैर के साथ दुबारा करेंगे, पैर को अच्छे से जमाएं, ठीके, लंबी घहरी सांस लेते रहें, ठीके, चाहें तो हातों को सीधा कर दें, और आजाएं वापस, बहुत देर रुखने की जरुवत नहीं है, अगर आप तीन सेकिंड भी रुख पा रहें, तो सक्सेस्फुल हैं आप इस आसन को करने में, सेम चीज़ अब हम रिपीट करेंगे अपने लेफ लेक के साथ, सेम बैलन्स का काम है इसमें, पीछे पैर को लेके जाएंगे, और हलके हलके पैर को उठाएंगे, और हलके सा जाएंगे, वापस, सेम चीज़ दुबारा से, दू एक और बार करेंगे, अगर आज आपसे नहीं हो रहा है, तो आप यह मैं सुची कि कभी नहीं होगा, यह अभी मैं भी करती हूँ, कई दिरों बात तो फिर से मुझे नहीं होता है, तो जितना आप प्रेक्टिस करते रहेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है, तो चलिए फिर से दूसरे पैर के साथ दुबारा एक और बार कर लेते हैं, पैर पीछे जाएगा, चाहें तो हाथ आगे ले आए, और इसके बाद आजाएं, वावनस, तो ये हुआ वारियर थ्री इपोल्स, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम करेंगे पारीवरत अंजिनी आसन, बहुत ही आसान है, सबसे पहले उत्तन आसन करेंगे, फिर उसके बाद जाएंगे, कई बार हमें एक आसन करने के लिए, पहले उसका प्री आसन करना पड़ता है, फिर हम दूसरे में जाते हैं, तो हम उत्तन आसन करेंगे, जिसके ल और ये वाले जोनों हाथों को बिल्कुल अपने पैरों के बगल में लेखे आएंगे और राइट लेग पीछे यहाँ पर आने के बाद घुटना नीचे रख देंगे यहाँ पर आप अपने घुटने और एंकल पर ध्यान दीजे सेम उसमें होना चाहिए ठीक है यह देखे और जो टो है दूसरे पैर की वो एकदम पीछे रेस्ट करेगी यह देखे यह अंजिनियासन होता है जो मैंने पहले भी कराया था यहाँ पर और ऐसे हम कर रहे हैं पारी दोनों हाथों को साथ में लिया नमस्कार आसन किया और यह देखे कोनी से हम लोग अपने घुटने के उपर रखे इस तरीके से दूसरी तरफ देखेंगे इसको कहा जाता है पारीवरत अंजिनी आसल यहाँ पर थोड़ी देर रुकेंगे जितनी देर आप से रुका जाए उतना तो अभी हम पांस सेकंड के लिए रुकेंगे और लंबी-लंबी सांसे आपको पूरे टाइम लेते रहनी है और इसके बाद दोनों हाथ आजाएंगे वापस गुटना ऊपर और आगे दूसरा पैर यानि कि लेफ लेग पीछे लेके जाएंगे गुटना नीचे और द दूसरी तरफ एक, दो, तीन, चार, पांच, सास भरें, सामने आए, एकजेल, सास भरें, और एकजेल, गुटना उठाया, पैर उठाया, और आगे, सामने देखें, हाथ उठाये, सास भरते हुए उपर आके, एकजेल करते हुए हाथ नीचे, अब जो बागी के सेशन है, व तो चलिए, अब हम करेंगे उस ट्रासन, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा से एक बेरियेशन करेंगे, जो हमारे बैली फैट के लिए और हिप्स के लिए बहुत अच्छा है, तो बज्रासन में सबसे पहले बैठ जाए है, और उसके बाद अपने घुटनों पर इस तरीके से हमें खड़े हो जाना है, रोक के बीच में कंधे के बराबर का गाप ले लेंगे, अगर आपके गुटों में थोड़ा पेन रहता है, तो आप क्या करेंगे, एक छोटी टावल रख सकते हैं, अगर आपको चुब रहा है, क्योंकि हम थोड़ी देर तक कुछ एक्सरसाइजे इसमें करने वाले हैं, तो एक तावल या कोई कॉटन का कपड़ा आप रख सकते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से आप सबसे पहले सामने देखेंगे, करना क्या है इसमें, सबसे पहले अपने दोनों हाथों को सामने ले आए, यह देखिये, पूरे मेरे जो हाथ हैं, उंगलि लेके वापस, दोनों हातों से पांच पांच बार करेंगे, यानि कि टोटल टैन, चलिए साथ में शुरू करते हैं, एक, दो, तीन, चर, और हो गए, पांच, हातों को नीचे ले आईए, पांच मैंने कैसे काउंट किया, पूरा एक साइकल होने के बाद, एक तरफ पांच, एक तरफ पांच, ठीक है, सामने देखेंगे इसके बाद फिर से दोनों हाथों को ले आए पीछे सामने देखते रहिए और फिर क्या करेंगे सांस लेंगे सबसे पहले एक्जेल करते हुए पीछे यहाँ पे रुकें एक, दो, तीन, चार, पांच सांस वापस जब हम रुके थे तो सांस हमें नॉर्मल रहनी है इधान रखना है जब तक मैं ना बोलूँ कि आपको आसन में सांस रोकनी है तब तक आपको सांस लेनी है यह आप ध्यान रखें फिर एक और बार एक, दो, तीन, चार, पांच वापस आखें अब क्या करेंगे? अब करेंगे उस्टासन थोड़ा सा पैरो को पास लेके आए यह आप अपने जो फिंगर्स हैं पैरो की उसको इस तरीके से रोल कर लेंगे देखें, सबसे पहले क्या करेंगे उस्टासन में कोई भी एक हाथ, जो साइड आपको ज़ादा मजबूर लगती है आप सबसे पहले अपना जो राइट हाथ है उसको रग दें अपनी एड़ी के उपर यह देखें, सांस भरे और दूसरे वाले हाथ को पीछे ले जाएं यह देखें, और इसके बाद ऊपर देखेंगे रुकें आपे, एक, दो, तीन, चार, पांच सांस लेते रहे, हल्के से वापस आ जाए, ठीक है इसमें आपको ध्यान क्या रखना है उस्टासन में दो चीज़ों का एक तो जब आप पीछे होल कर रहे हैं, तो सांस लेना कभी न भूले जब भी हम backward bending करते हैं, सांस लेना कभी नहीं भूलना चाहिए क्योंकि bend होते हैं, oxygen नहीं जाएगा तो चक्कर आ सकते हैं, आप गिर भी सकते हो, तो बहुत ध्यान रखना है इस चीज़ का और जब उस्ट्रासन करते हैं, तो अपना ये जो हिस्सा है, ठीक है, जो थाइस है और अपना पेट है, इसको आगे को धक्का दे, ठीक है जितना इसे आगे को धक्का देंगे, उतना आपका chest expand करेगा दूसरी बार करते हैं, और आपको मैं ये भी बताते हूँ, कि क्या इसमें गलती करते हैं, ठीक है ये देखे, दूसरे बर्जर में मैंने toes को भी नीचे रख दिया है, सामने पहले मैं गलती बताओंगी क्या करते हैं हम, तो हम जब पीछे जाते हैं, तो बहुत सारे लोग इस तरीके से उश्रासल करते हैं, ठीक है, लेकिन हमें क्या करना है, थाइज आगे, देखें हिप से एकड़म टाइट, और फिर आप देखेंगे सामने, धीरे से वापस, मैं ज इसके बाद आप क्या करेंगे, दुबारा से वजरासन में आके बैठ जाएंगे, आगे बढ़ते हैं, आगे हमें क्या करना है, हम सीक्वेंस करेंगे 5 बार वजरासन से भुजांगासन, वजरासन से भुजांगासन, कैसे करेंगे, यह देखें, सबसे पहले वजरासन में ब वजरासन, वजंगासन, हाथ आगे लईए, फिर एक्जेल, इन्हेल, एक्जेल, दो बार, और वापस, अगर आप ये नहीं कर सकते हैं इस तरीके से तो आपको एक इजी तरीका बताती हूँ, वो आप कर लीजे, तो हम लोग पहरे तो आ गए वजरासन में, अब क्या करेंगे? हलके से अपने हाथों को यहां लेकी आएंगे, ठीके, चायल पोस में, और फिर क्या करेंगे? हलके-हलके नीचे बैठेंगे, फिर इन्हेल करेंगे, और एक्सहेल करेंगे, ठीके? और उतके बार वापस. तो हम क्या कर रहे हैं, सेम चीज़ कर रहे हैं, बढ़ हमने उसे कई सारे स्टेप्स में तोड़ दिया और अगर आप कर सकते हैं, तो जैसा मैंने आपको बताया, इन्हेल वापस चार बार हुआ आगे वापस तो ऐसा आप हमने पांच बार कर लिया है, इसके बाद हम मरजरी आसन करेंगे और कुम्भक आसन मरजरी आसन के लिए इस तरीके से टेबल टॉप में आजाएं, पेरों के बीच में कंदे के बराबर गया है इन्हेल और एकसेल सांस चोड़ेंगे, फिर सांस अंदर भरेंगे सांस चोड़ेंगे फिर इन्हेल और एकसेल और फिर टेबल टॉप में आजाएं अब देखिए, यहां से हमें कुम्भक आसन करना है, जिसको इंग्लिश में प्लैंक पोस भी कहते हैं तो क्या करेंगे हम सबसे पहले राइट लेक को बिलकुल सामने इस तरीके से ले जाएं ठीके और अपने बड़े वाले अंगूठे से फसा ले मैट में ताकि आपको बैलेंस करने में इजी हो फिर उसके बाद क्या करेंगे दूसरा वाला पैर भी पीछे चला जाएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, सांस भरे, एक्जेल और इसके बाद वापस वजरासन बें अब हम करेंगे सेतू बंदासन जिसके लिए हम लोग पीट के बल लेटेंगे इसको ब्रिच पोस कहा जाता है इंग्लेश में दोनों पैरों के बीच में कंदे के बराबर गैप ले लें हातों को बगल में रख लें और आँख बंद करके सबसे पहले एक लंबी घरी सांस लेंगे थोड़ा सा ब्रेक ले रहा हमें आपे तो सेतू बंदासन में हमने पैरों के बीच में कंदे के बराबर अपने ग्याप ले लिया है हातों को बिल्कुल हिप्स के बगल में रख लिया है इन्हेल करके हिप्स को उठाएंगे और एक्जेल करके हिप्स को नीचे लेके आएंगे दस बार हम ऐसा करेंगे ठीक है तो साथ में कर लेते हैं चलिए सांस भरिए और अपने हिप्स को धीरे धीरे उपर उठाईए और एक्जेल नीचे एक इन्हेल अप एक्जेल डाउन तू एक्जेल डाउन थ्री इन्हेल अप एक्जेल डाउन फोर इन्हेल अप एक्जेल डाउन फाइव इन्हेल अप एक्जेल डाउन फाइव इन्ह Exhale down, 6. Inhale up. Exhale down, 7. Inhale up. Exhale down, 8. Inhale up. Exhale down, 9. आखरी, inhale up, exhale down, 10. हलके से हेपस को नीचे रख दें. अब क्या करेंगे? जो आपके दोनों हाथ हैं, इनको वहीं रहने देंगे और अपने पेरो को उठाके साइकलिक करेंगे. 10 बार, किस तरीके से करना है cycling, देखिए, ये, इस तरीके से simple गुमाना है, ये देखिए, तो हमने क्या कर रहे हैं, हम लोग, दोनों पैर आगे की तरफ जा रहे हैं, इस तरीके से, फिर उल्टा करेंगे, ठीक है, तो 10 बार करेंगे सबसे पहले, सबसे पहले right leg को ऐसे लेके हैं, फिर left को, ये देखिए, ये सही तरीका है, right, left, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, पीछे आ गए, फिर एक बार उल्टा कर लेते हैं, 10 बार, ये देखिए, इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, पैर आगे, नीचे, चलिए, फिर से 10 डिप्स कर लेते हैं, सेतु बंधासन के, इन्हेल अप, एक्जेल डाउन, एक, दो, आगे, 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 आगे inhale, up, exhale, down, 10, बहुत अच्छे आसन हैं जो मैं आपको करा रही हूँ, आपके पेट की जर्बी के लिए एकदम पॉफेक्ट है, चलिए, साइक्लिंग कर लेते हैं, देखिए, सबसे पहले राइट लें, ये, एक, दो, ती, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, दूसी तरफ कर लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, वापस ले आएं, अब सेतु बंधासन में हिप को उपर ले जाएंगे और दस सेकंड के लिए होल्ड करेंगे, आखिरी बार, इन्हेल, आप, होल्ड, अच्छे से अपने हिप को यहाँ प पैरो को अच्छे से जमाएं और यहाँ पे रुके रहें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, एक लंबा से गहरा सांस लेंगे, और फिर छोड़ते हुए दोनों हिप को नीचे ले के आ गया, अराम से यहाँ पे रख दिया, इसके बाद क्या करेंग दोनों पैरो को खोल देंगे, राइट लेक को मोडेंगे, और अपने पैर के तलवे को इस तरीके से अपनी जांग पे रखेंगे, ध्यान रखें, घुटने पे ना रखें, और फिर इसके बाद हलके से ट्विस्ट कर लें, दूसरी तरफ देखें, हाथों से थोड़ा सा प आओ पेर, उसको अच्छे से यहां पे जांग पे रखें, यह देखें, सांस भरा और छोड़ते हुए हलके हलके नीचिय फिर दूसरी तरफ देखेंगे, दूसरे हाथ को यहां रख सकते हैं, सामने इस तरीके से रख सकते हैं, आखे बन करके अराम से गेरी सेही सांस ले न इन्हेल दोनों पैर वापस आ रहे हैं और एक्जेल करके नीचे आ गए अब क्या करेंगे दोनों पैरों को मोड़ेंगे और पवन्मक्तासन हलके से पैरों को वापस लेके आ गए ठीक है इसके बार क्या करेंगे दोनों पैरों को सामने खोल देंगे पैरों के बीच में हलका सा गया दोनों हातों को पीछे ले जाएं अच्छे से खीचें और एक्जेल करते हुए लूस कर देंगे और यहां पर थोड़ी देर के लिए अखे बंद करके लेटे रहें आस से 10 मिर्ट जद्न आपके पास समय है अपनी सासों को मैसूस करें अराम से रिलाक्स करें इसके बाद हलके से करवट लेके आपको वापस उठकी बैठना है सुखासन में तो आज हमारा यह डे 6 कंप्लीट हो गया यह सेकेंड लास्टे है इसके बाद कल हम करेंगे डे 7 और कुछ नए बैलेंसिंग आसन सीखेंगे तब तक के लिए नमस्ते